नमस्कार, DDUP में आपका स्वागत है। चर्चा में कार्यक्रम लेकर उपस्थित हूं मैं रामेंद्र सिंह। अयोध्या में बहती हुई सरयू की धारा ने बहुत से इतिहास के पन्नों को अपने में समेटा है। हजारों घटनाओं की मूक दर्शक रही हैं सरयू, जिन्होंने अयोध्या को शुरू से लेकर अंत तक देखा है। भगवान श्री राम के जन्मस्थान के साथ साथ अयोध्या कई धर्मों के लिए महत्वपूर्ण तीर्थ जैसा है। अयोध्या ने बहुत संग्राम देखे हैं। अयोध्या ने देश को संस्कृति दी है, अयोध्या ने देश को दिशा दी है, अयोध्या ने लोगों को प्रेम करना सिखाया है, अयोध्या ने भारत भरत की तरह राजगद्दी संभालना भी सिखाया है और अयोध्या ने राम जैसा आदर्श दिया है। इसी अयोध्या की तरफ आज दुनिया देख रही है। अब जब अयोध्या मामले में सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया है, राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट का गठन हो गया है, तो मंदिर और मस्जिद की जमीनों का आवंटन भी हो गया है। दोनों पक्षों ने इसे स्वीकार कर लिया है। तब एक बार अयोध्या और सरयू फिर अपने पुराने रौ की ओर लौटती दिख रही हैं। अब अयोध्या हमारी संस्कृति, पर्यटन और अध्यात्म का बड़ा केंद्र होने जा रहा है। देश दुनिया में अयोध्या एक बार फिर शांति सौहार्द की मिसाल पेश करेगा। सुनी अयोध्या एक बार फिर अपने गौरव को लौटती हुई दिखाई पड़ रही है। बिना राम के, बिना अयोध्या के भारतीय संस्कृति, भारतीय गरिमा, भारतीय संस्कार शायद इनकी पहचान नहीं हो सकती है। आज हमारे साथ दो मेहमान हैं। एक तो मनमोहन अग्रवाल जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, बड़े अखबारों में लिखा है और अयोध्या को बेहतर तरीके से जानते हैं। और भास्कर दुबे साहब हैं, जिन्होंने अयोध्या को जिया है। अयोध्या में जितनी रिपोर्टिंग है अधिकतर 92 से पहले और 92 के बाद, वो भास्कर जी ने अयोध्या से की है। मनमोहन जी, शुरुआत आपसे करते हैं कि सौहार्दपूर्ण हल के बाद जो अयोध्या का भविष्य है, तमाम संघर्ष हैं, तमाम संघर्ष की घटनाएं हैं, तमाम संघर्षों को हम लोगों ने भी देखा है, कुछ हमसे पहले की पीढ़ियों ने देखा है। अब भविष्य कैसा दिखता है अयोध्या का?
देखिए रमेश जी, अयोध्या को पीढ़ियों की बात आपने जो किया कि अयोध्या माने जैसे ही अयोध्या नाम आता वैसे ही मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम का नाम आ जाता है।
जी।
आज साढ़े चार सौ साल के बाद ये स्थिति बनी कि सुप्रीम कोर्ट ने उसको एक दे दिया और एक भव्य निर्माण की तरफ ये मामला बढ़ चुका है।
हम्म। हम्म।
और अब देश दुनिया की पूरी निगाहें लगी हैं कि आखिर अयोध्या का मंदिर, भगवान श्री राम मर्यादा पुरुषोत्तम का मंदिर कैसा होगा।
हम्म।
अब राज्य सरकार हो और केंद्र सरकार, दोनों ने मिलकर के अब अयोध्या के विकास की तरफ भी अपनी दृष्टि डाली है।
दृष्टि डाली है, बिल्कुल।
तो जो हवाई अड्डा है, जो मौजूदा हवाई अड्डा उसका विस्तारीकरण करना है, पर्यटन की दृष्टि से करना है।
हम्म।
अब अयोध्या में चारों तरफ करीब मेरी जहाँ तक जानकारी है कि 40 किलोमीटर का जो एरिया अयोध्या का है, उसमें दर्जनों गांव की ज़मीन जो है वो अयोध्या में अब समाहित होने जा रही है।
जी। हम्म।
और अयोध्या का जो मंदिर भव्य बनेगा ही बनेगा, आसपास के लोगों की भी मतलब ज़िंदगी संवर जाएगी। अब वहाँ देश दुनिया के लोग आएंगे, पर्यटन की दृष्टि से वहाँ का बढ़ेगा। अयोध्या जो आपने कहा ना कि संस्कृति हमारी, अयोध्या हमारी संस्कृति का प्रतीक है, हमारी संस्कृति है, तो वो संस्कृति अब हमारी दुनिया में प्रस्फुटित होगी और लोग देखेंगे और देश दुनिया के लोगों का आना भी वहाँ शुरू भी हो गया है।
जी। बिल्कुल।
और तमाम उद्योगपति अब वहाँ पर ज़मीन लेकर के डेवलपमेंट के काम कर रहे हैं, सरकार के साथ सहयोग करके अपनी चीज़ों को वहाँ डेवलप करने वाले हैं। सरकार पर्यटन के क्षेत्र में काम कर रही है, एयरपोर्ट में कर रही है, बस अड्डे का नाम भी आप देखिए अयोध्या धाम कर दिया गया है। तमाम चीज़ें हो रही हैं, ट्रस्ट की बैठक हो गई है, अब अब उसके अधिकारी भी निर्माण के हो गए।
बिल्कुल। जब जब हम लोग अयोध्या से गुजरते थे कभी तो लगता था सूनी है अयोध्या, एक सड़क है जो थोड़ा सा चौड़ी बन गई थी, और जब किनारे से नि-, निकलते थे तो जिन मंदिर और, अ, जो ज-, दिखते थे मकान, उनकी पेंट नहीं हो पा रही थी। बहुत सूनापन था अयोध्या। अयोध्या को जो उस समय के राजनीतिक लोग थे, जो राजनीतिक दल थे, अयोध्या का नाम लेना उनके लिए संकट था। उनको लगता था सेकुलरिज्म टूट जाएगा साहब, सेकुलर का यही परिभाषा है कि अयोध्या को न छुओ, राम को न छुओ, भारतीय संस्कृति को न छुओ, भारतीय संस्कार को न छुओ। उससे हम आगे बढ़ाएं। अगर हम अपनी संस्कृति, सांस्कृतिक केंद्र और विरासतों को नहीं बचा पाए तो किस भारत की कल्पना करते? अगर अयोध्या हम इस दशा में नहीं लेकर आ पाते तो भारत किन आदर्शों की बात करता? भारत के पास तो आदर्श राम है ना।
रामेन जी, मर्यादा पुरुषोत्तम राम की जन्मस्थली, मर्यादा पुरुषोत्तम राम की नगरी, जहाँ से राम राज की परिकल्पना की गई।
जी।
महात्मा तुलसीदास जी ने रामचरितमानस में लिखा कि दैहिक दैविक भौतिक तापा राम राज काहू नहीं व्यापा।
हम्म। जी।
की परिकल्पना तभी संभव है जब हम अयोध्या को समृद्ध कर सकें, अयोध्या को उसका स्वरूप वापस दे सकें।
बिल्कुल।
वो अयोध्या जिसका स्वरूप कभी सांप्रदायिक था ही नहीं,
कभी सांप्रदायिक नहीं था।
वो अयोध्या जिसका स्वरूप सदैव सभी संप्रदायों के लिए एक मिसाल था। आप अयोध्या में देखिए, अयोध्या में चाहे हिंदू हों, चाहे मुस्लिम हों, चाहे सिख हों, चाहे जैन हों, सभी संप्रदायों के अपने मानिंद, जैसे हमारी राम जन्मभूमि है हिंदुओं की, मुसलमानों का पीछे गुरुद्वारा है राम जन्मभूमि के ठीक पीछे, जहां गुरु गोविंद सिंह
हम्म।
सिखों का
जी और
सिखों का गुरुद्वारा जी।
सिखों का गुरुद्वारा,
हाँ सिखों का गुरुद्वारा है भाई, जहां गुरु गोविंद सिंह जी, गुरु नानक देव जी आके रुके थे।
हम्म। हम्म। बुद्ध बुद्ध का भी माना जाता है।
आप चले, आप देखिए उसके बाद जैन के
बुद्ध का
हम्म।
तीर्थंकर प्रथम और तीसरे तीर्थंकर रा, रा, राज परिवार से थे अयोध्या के।
तीर्थंकर, प्रथम तीर्थंकर हुए वो। हाँ।
हम्म।
अब चले आइए आप मुस्लिम के लिए, शीश पैगंबर,
हम्म। हम्म।
मतलब इनके पैगंबरों में एक पैगंबर जिनकी मजार है अयोध्या में मणि रामदास छावनी पे, इनकी जिनों वाली मस्जिद, इन सब चीजों को समेटे हुए अयोध्या 500 साल, साढ़े चार सौ साल पहले अचानक रातों रात सांप्रदायिक कैसे हो गई?
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
उसके पीछे भी तमाम उस समय के शासकों का नजरिया रहा है, जिन्होंने इस हिंदू संप्रदाय को, हिंदू संस्कृति को, भारतीय संस्कृति को तोड़ने का, मरोड़ने का काम किया।
हम्म। हम्म।
अब 500 साल की वो लड़ाई जिसमें सैकड़ों युद्ध हुए, हजारों लाखों लोगों के बलिदान हुए, तमाम लोग उसमें उस आंदोलन से जुड़े और समाप्त हो गए।
सही।
ताजा हम लोगों की आंख के सामने परमहंस और हाशिम,
हम्म।
हम्म।
दो हम आज़ादी के बाद के ये दो व्यक्ति इस मुकदमे में शहीद हो गए, शहीद ही कहा जाएगा इनको।
दोनों दोनों लोग चल बसे, बिल्कुल। हम्म। हम्म।
वो हिंदू पक्ष की ओर से लड़ रहे थे, हाशिम साहब बाबरी मस्जिद की ओर से लड़ रहे थे।
बिल्कुल। जी। हम्म।
इन सारी परिस्थितियों के बीच भी अयोध्या, आप ध्यान दीजिए, अयोध्या में कभी कर्फ्यू की स्थिति आई ही नहीं।
हाँ, आई नहीं।
हम्म।
बड़ी बड़ी घटनाएं हुई, ना वहाँ का हिंदू लड़ा, ना वहाँ का मुसलमान लड़ा। वहाँ का हिंदू भी जानता है कि ये हमसे जुड़ी, हमारे संस्कृत से जुड़ी चीज़ है। वहाँ का मुसलमान भी जानता है कि अगर अयोध्या नहीं है, शीश पैगंबर नहीं है, तो हम कहाँ हैं। जैसे हिंदू जानता है कि अगर भगवान राम नहीं है तो हमारा धर्म कैसे।
बिल्कुल।
इन तमाम परिस्थितियों में आज जो अयोध्या का नया स्वरूप उभर के आया है, डिजाइन हो रहा है, चीज़ें बन रही हैं अयोध्या के चारों ओर, आप ये कल्पना नहीं कर सकते कुछ दिन बाद अयोध्या की स्थिति आप ये समझिए, हम लोगों के जीते जी हम लोगों के बाद ऐसी ना हो जाए कि ये रोम की तरह एक स्वतंत्र राज्य हो जाए, क्योंकि हमारी संस्कृति का सबसे अहम केंद्र है अयोध्या।
डिजाइन हो रहा है, बिल्कुल। हम्म।
अयोध्या।
हिंदू संस्कृति पुष्पित पल्लवित होने का सारा का सारा जो इतिहास मिलता है, इसलिए नहीं, जो भी इतिहास मिलता है, चाहे वो आपकी गंगा हो, भगीरथ गंगा को लाए थे,
श्रेय। जी।
हाँ।
वो भी इक्ष्वाकु वंश से, चाहे वो अयोध्या, जो अयोध्या का नाम जो पड़ा, जहाँ कभी युद्ध ना होता हो, बिना आयुध के अयोध्या, भगवान श्री राम की कल्पना अयोध्या, दैहिक दैहिक दैविक भौतिक तापों से दूर अयोध्या, इन सब की परिकल्पना बिना श्री राम मंदिर के, बिना अयोध्या के विकास के संभव नहीं है रामेन जी।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल सही कह रहे हैं। बिल्कुल बिना अयोध्या के विकास के शायद भारतीय संस्कृति की पहचान ही नहीं हो सकती है। 27 वर्षों से रामलला जी टेंट में हैं। अब कहा जा रहा है कि उनके लिए एक टेम्परेरी मंदिर बनाया जाएगा, बुलेट प्रूफ होगा। चूँकि 2015 में आतंकवादी घटना भी हुई थी, जब आतंकवादी बहुत करीब तक पहुँच गए तो सीआरपीएफ के लोगों ने उन्हें ढेर कर दिया था। अयोध्या आस्था, परंपराओं और संस्कारों के भूमि है, जहाँ जाने के बाद आपको लगेगा कि राम आपके कड़कड़ में बसे हुए दिखते हैं। राम वो हैं जिन्होंने राज तिलक करते हुए जब पिता ने कहा कि आपको वन जाना पड़ेगा, वचन हमने दिया था माँ कैकेयी को, लेकिन निभाना आपको है। उन्होंने कहा कोई बात नहीं, हमारे लिए एक जैसा है सिंहासन और वनगमन एक जैसा है, और उन्होंने वन का मार्ग पकड़ लिया। तो पिता के साथ कैसे रिश्ते हों, भाई के साथ कैसे रिश्ते हों, बहन के साथ कैसे रिश्ते हों, आदिवासियों के साथ उन्होंने पूरा युद्ध लड़ा, पूरा जो चौदह साल का वनवास है वो गुजारा। उन्होंने राज प्रतापी राजवंश से कोई मदद कर सकता था, कहीं रुक सकते थे, लेकिन उन्होंने उनको चुना जिनको लोगों ने छोड़ दिया। तो भगवान राम ने उन लोगों को ग्रहण किया जिनको लोग नहीं छूना चाहते। तो राम ने जो परिकल्पना की वही रामराज है। जिन इतिहासकारों और राजनीतिज्ञों ने <clears throat> अयोध्या को इतिहास को तोड़ा मरोड़ा, बहुत बार बातें आई कि नहीं साहब अयोध्या तो ऐसी नहीं है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के निर्णय आने के बाद शायद उनको लगा होगा कि जो इतिहास हम भारत को पढ़ा रहे हैं, पढ़ा रहे थे, उससे आगे चीज़ें हैं, और शायद अब उनको लगता होगा कि वो गलत कर रहे थे। तो तमाम लोग विचारधाराओं के कारण या राजनीतिक प्रतिबद्धताओं के कारण जो करे तो उनको शर्मिंदगी होती होगी। मनमोहन जी।
देखिए रामेश जी, अभी भास्कर जी ने भी कहा, वो बात सही है कि अयोध्या की अपनी एक विरासत है, अपनी संस्कृति है, अयोध्या से ही सब कुछ है।
जी। हम्म। हम्म।
इस भारत की परिकल्पना परिकल्पना ही नहीं की जा सकती बगैर अयोध्या के।
हम्म।
तो जो आपने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आया, थोड़ा मैं पहले ले जाऊँगा कि तमाम अयोध्या को मुद्दा बना करके राजनीति होती रही इस देश में, और उस राजनीति में के केंद्र में अयोध्या के रख करके जो भास्कर जी ने भी कहा कि ये सांप्रदायिक कैसे हो गई, मगर ये राजनीतिज्ञों ने इसको सांप्रदायिक अपने अपने हिसाब से वोट बैंक के नज़रिए से उसको बना दिया।
हम्म। बनाए रखा जी।
अब उसी से जुड़े हुए तमाम इतिहासकार, साहित्यकार जिन्होंने भी अपने अपने तरीके से उसका वर्णन कर दिया, तो लोग क्या पढ़ रहे थे?
हम्म।
लोग ये पढ़ रहे थे जो आपने कहा कि साहब एक कहीं से कोई आया, उसने आकर के बनाया और साहब ये रामलला का जन्म स्थान ही नहीं है। अब किसी के जन्म स्थान को ही लेके लड़ाई, जन्म स्थान तो हाँ बाबर कभी नहीं गया।
हम्म। जबकि बाबरनामा में बाबर ने खुद लिखा कि मैं अयोध्या कभी नहीं गया।
अब मीर बाकी का जिक्र आता है कि भाई मीर बाकी ने आकर के नमाज के लिए मस्जिद का स्थान बना दिया।
हम्म।
अब वो है, मगर हम ये कहेंगे देश के सर्वोच्च न्यायालय को कि उसने एक साढ़े चार साल से, सौ चार साल से चल रहा एक विवाद उसने इतने हाँ पटाक्षेप कर दिया।
पटाक्षेप कर दिया।
और हम देश की जनता को भी ये कहेंगे, सभी धर्मों के लोगों को कहेंगे कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले को जनता ने बड़ा आदर दिया, कहीं कोई विवाद नहीं हुआ और स्थिति अब यहाँ तक आ गई कि अब मंदिर निर्माण की तरफ रास्ता बन रहा है।
हम्म। हम्म। जी।
और दूसरे पक्ष को भी सरकार ने, जैसे सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि पाँच एकड़ जमीन दे दो, तो सरकार ने दूसरे पक्ष का भी मान मान रखा और उसको भी जमीन दे दिया।
बढ़ रहा है।
तो मैं कहूँगा कि अयोध्या जो है वो हमारी संस्कृति है और राम कण कण में व्याप्त है।
बिल्कुल। आ, जिसकी बात भास्कर जी कर रहे थे कि अयोध्या में कभी युद्ध नहीं हुआ, कभी कर्फ्यू नहीं लगा, उसके पीछे के कारण है। बिना राम के अयोध्या की पहचान नहीं है। वहाँ फूल का काम करने वाले मुस्लिम हैं, वहाँ खड़ाऊ बनाने वाले मुस्लिम हैं, वहाँ भगवान राम के कपड़े सीलने वाले मुस्लिम हैं, वहाँ पुताई का काम करने वाले मुस्लिम हैं। और ये जो गंगा जमनी तहजीब जिसकी बात कर रहे थे कि वहाँ मुस्लिम धर्म गुरु थे, वहाँ बुद्ध के बौद्धिस्ट लोग थे, बुद्ध खुद गए वहाँ, तीर्थांकर थे जैन धर्म के, तो चूँकि वो भूमि ऊर्जावान है इसलिए वहाँ लोग गए। उस कण कण में जो ऊर्जा है उसको छूने के लिए, उसको ग्रहण करने के लिए लोग गए, इसलिए वो महत्वपूर्ण है। अभी मुख्यमंत्री ने कहा है कि हम अयोध्या को बेहतर बना रहे हैं। उन्होंने एक मॉडल दिया कि किस तरीके से तमाम प्रदेशों के हम चीज़ों को स्टेब्लिश करेंगे, पर्यटक यहाँ आए, रुके, स्टेब्लिश, उस सबको स्टेब्लिश कर रहे हैं। सेकुलर राजनीति ने अयोध्या को काफ़ी दुखी किया। एक समय था कि लोग अयोध्या का जिक्र नहीं करते, लेकिन मुलायम सिंह जी ने भी बाद में माना कि गोली चलवाना गलत था। शायद अब बेहतर लग रहा होगा कि
हाँ।
हाँ, उन्होंने कहा कि फैसला मेरा गलत है।
सुप्रीम कोर्ट के निर्णय आने के बाद कि हम गलत हैं, हम गलत थे।
हाँ।
जी।
रामेन जी, ये पूरी आप ये समझिए, अयोध्या से मुसलमान कैसे अलग हो, अलग हो सकता है?
हम्म।
आप आज के 200 वर्ष पूर्व पूरी पूरा का पूरा अवध, 250 वर्ष पूर्व अवध का शासन ही अयोध्या से चलता था।
जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
हम्म।
आखिरी नवाब शुजाउद्दौला अयोध्या से चलकर लखनऊ आए थे, वो लखनऊ को राजधानी बनाई थी।
हम्म।
राम मंदिर हनुमानगढ़ी का निर्माण, अयोध्या का जीर्णोद्धार में मुस्लिम नवाबों का बहुत बड़ा योगदान रहा है। पता नहीं किस तरह से राजनैतिक परिस्थितियाँ बनी, लोगों ने मुस्लिमों को भड़काया।
हम्म।
मुसलमान तो असली राम भक्त थे। मैं आपको बता रहा हूँ हनुमानगढ़ी का निर्माण, ऐसी कहानी है, बताया जाता है कि शुजाउद्दौला के बाबा साहब जो नवाब थे अवध के, उनकी तबीयत बहुत खराब थी।
हम्म। हम्म।
सारी उनकी बहू बेगम जिनका मकबरा है, बेगम हजरत बल,
हम्म।
जी।
हजरत महल नहीं, बहू बेगम जिनका मकबरा है अयोध्या में, वो मार परेशान थी।
हम्म। हम्म।
उस समय सब उन्होंने पीर फकीर हकीम सब इस्तेमाल कर लिए थे।
हम्म।
सब ने कह दिया था कि अब नवाब साहब चंद दिनों के मेहमान हैं।
नहीं बचेंगे।
फिर वो गई, बाबा अभय रामदास हनुमान जी के बहुत बड़े भक्त थे उस उस काल के, उनके पास गई।
हम्म।
वो वहीं एक घूर के उस पर बैठ के तपस्या कर रहे तो उन्होंने वही मिट्टी उठा के दी, बोली ले जा पिला दा, पिला दे ठीक हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
नवाब साहब ठीक हो गए। फिर बे, बहू बेगम आई बाबा अभय रामदास के पास, पूछा कि महाराज हम क्या करें, तो बोली ठीक है, अगर तेरी बड़ी इच्छा है तो सरकार की एक गढ़ी बनवा दे यहाँ।
हम्म।
ये इतिहासों में है, ये हिंदू ग्रंथों में है, ये कल्याण में ये मतलब प्रमाणित है कि वो जो हनुमान गढ़ी है अयोध्या की, वो बनवाई हुई मुस्लिम नवाबों की है।
हम्म। गढ़ी है। हम्म। हम्म।
और देखिए आप, वहाँ प्रमोद वन मंदिर है जिसका प्रबंधन सदैव मुस्लिम उसका प्रबंधक रहा है, राम जानकी मंदिर है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसी तमाम घटनाएं आप ये समझिए, अयोध्या के हिंदू मुसलमानों ने कभी इस चीज़ को खराब ही नहीं किया।
हम्म। हम्म।
अब रही बात बाबरी मस्जिद को दी गई जमीन की, मैं यहाँ अपने सभी अयोध्या के पूरे प्रदेश के मित्रों से अपील करना चाहता हूँ कि जैसे नवाब ने हनुमानगढ़ी बनवाई थी, सारे हिंदू मिलके बाबरी मस्जिद का निर्माण क्यों न करवा दें।
हम्म। बिल्कुल।
ये एक अयोध्या के लिए एक बहुत बड़ी, अच्छा अयोध्या में ऐसी ऐसी
अयोध्या नहीं पूरे देश के लिए।
पूरे देश के लिए होगा।
हम नहीं खाली अयोध्या के लोग ही अगर करना चाहें, अयोध्या में ऐसी ऐसी विभूतियां हैं, ऐसे ऐसे उद्योगपति हैं जिनके लिए बाबरी मस्जिद बनवा देना बस ये एक जेब खर्च जैसा काम है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये सारी चीजें हों। अच्छा, बाबरी मस्जिद के निर्माण के लिए आज सुन्नी वक्फ बोर्ड तैयार हो गया है, जैसा कि उसने कहा है, कृषि विभाग की जमीन है, सरकार गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट हस्तांतरित होनी है तो गवर्नमेंट कृषि विभाग की जमीन को ट्रांसफर भी कर देगा।
हम्म। जी।
तो अब जरूरत यह है कि समझदारी दिखाते हुए, जिस समझदारी से सुप्रीम कोर्ट ने सारा फैसला किया है, उसी तरह समझदारी दिखाते हुए हमारे सभी नेताओं को, राजनीतिक पार्टियों को और अयोध्या को लोगों को अब और विवाद, अयोध्या के लोग मतलब अयोध्या विवाद से जुड़े साधु संत, अयोध्या विवाद से जुड़े अखाड़े, अब सब एक मत होके एक राय बन के मंदिर भी बनवावें और मस्जिद भी बने, दोनों का एक साथ उद्घाटन शिलान्यास हो।
जुड़े हम्म। हम्म। बिल्कुल।
प्रधानमंत्री आएंगे जब मंदिर का शिलान्यास करने तो वही मस्जिद का भी शिलान्यास करें, तो एक बहुत जाएगी और राम राज्य की कल्पना की एक का एक संदेश पूरे देश में जाएगा, क्योंकि पूरा देश प्रभावित था अयोध्या की घटना से।
शिलान्यास करने। बिल्कुल। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
इसी तरह अगर पूरा देश इस नवनिर्माण की घटना से प्रभावित हो गया तो हमें लगता है सांप्रदायिक शक्तियां टूट जाएंगी, उनको और खत्म हो जाएं।
हम्म। ओवैसी का क्या होगा बेचारा?
ओवैसी, देखिए ओवैसी एक आप ओवैसी एक रामेन जी एक, एक पात्र हैं।
<laughs>
जैसे आपने देखा होगा, कभी आपने नौटंकी देखी है जो गांव में होती थी?
चलिए हम लोग चर्चा से विमुख चले जाएंगे।
तो, तो ये उसी तरह से जैसे गांव की एक नौटंकी होती थी, साहब कुछ देर बाद एक जोकर निकल के आता था, अपने नए फसाने सुना के चला जाता था।
<laughs> बिल्कुल। चलिए ती, तीन प्रधानमंत्री और चार मुख्यमंत्री इस 500 साल पुराने विवाद में प्रयास करते रहे कि इसका कोई समाधान निकले, लेकिन वो विफल साबित हुए, इसका समाधान नहीं निकाल पाए।
ओवैसी की उतनी ही भूमिका है।
क्योंकि दोनों पक्ष अड़े हुए थे और कोई समाधान नहीं निकल पा रहा था। कभी-कभी राजनीति भी समाधान में आड़े आ रही थी।
मनमोहन जी, मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टी के हैं, संत हैं और प्रधानमंत्री भी संत जैसी स्थिति में हैं, उनके पास भी देश है, देश के अलावा कुछ नहीं है। तो दोनों लोगों ने, जाहिर है कि सरकारों ने भी प्रयास किया, अपना पक्ष रखा, सुप्रीम कोर्ट का फैसला भले ही आया हो, इन लोगों का भी प्रयास था कि ये फैसला हो जाए और बहुत दिन तक रामलला को अब टेंट में न रहना पड़े। ये अच्छी स्थिति नहीं है कि जिसके नाम की संस्कृति से भारत, जिसे वंश के प्रतापी राजा भरत के नाम से भारत का नाम पड़ा हो, उनके, आ, उनकी पीढ़ियों को हम लोग टेंट में रखें।
भारत जाना जाता है। हम्म, हम्म।
मुख्यमंत्री ने कल सदन में एक बात कही, उन्होंने कहा कि अब ये समाजवाद नहीं चलेगा, रामराज्य चलेगा।
राम राज्य चले।
क्या मतलब था उसका?
देखिए, मुख्यमंत्री जी का जो अभी भास्कर जी ने कहा कि मंतव्य यही हो सकता है कि राम राज्य चलेगा, माने कि समाज के सभी वर्गों को लेकर के सरकार चलना चाहती है।
जी। हम्म।
तभी शायद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा भी है कि सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास।
हम्म। हम्म।
तो अब जिस तरह से भास्कर जी ने भी एक अपील की है कि अयोध्या के संतों से और प्रधानमंत्री के प्रति भी एक संदेश देने का प्रयास किया है कि यदि वो अयोध्या में आते हैं और मंदिर का शिलान्यास के कार्यक्रम में रहते हैं तो बाबरी मस्जिद में भी रहे, ये भी एक अच्छा सुझाव है।
हम्म। बिल्कुल। हाँ, ये अच्छा सुझाव है। हम्म।
तो मुझको लगता है कि जो प्रधानमंत्री जी हैं जिन्होंने कहा कि सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास लेकर के चलने की बात जो उन्होंने की, तो उसको चरितार्थ करने के क्रम में ही शायद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने कहा है, और वो एक संत हैं और एक पीठाधीश्वर हैं गोरख गोरक्षनाथ पीठ का।
हम्म।
आज शिवरात्रि भी है और वो शंकर जी की वो पीठ मानी जाती है आज।
हम्म, बिल्कुल।
और चूँकि उस पीठ का और योगी आदित्यनाथ जी का और उनके जो गुरु थे महंत अवैद्यनाथ जी का अयोध्या से बड़ा संबंध था।
गुरु थे। हम्म।
वो अयोध्या आंदोलन के अग्रणी संतों में शामिल थे, पूरा शामिल थे।
पूरा।
उस दौर में उन्होंने बड़ी लड़ाई लड़ी उसके लिए। तो मुझको लगता है कि शायद उसी परिकल्पना को देखते हुए कि आज हम जब राम मंदिर अयोध्या में निर्माण कराने जा रहे हैं तो मर्यादा पुरुषोत्तम राम का जो रामराज्य था, जिसकी जिक्र इन्होंने किया कि अयोध्या में युद्ध ना हो, अयोध्या है वो वहाँ कण कण में उस तरह की संस्कृत व्याप्त है पूरे।
हम्म। हम्म।
आपने कहा कि मैं तो ये आपको एक और बताऊंगा, जैसे जैन तीन तीन दो दो जैन तीर्थंकर वहीं हुए। अब थाईलैंड की जो राजकुमारी थी वो अयोध्या से ही गई थी, अयोध्या से ही गई, और आज वहाँ पर भरत, थाईलैंड में भरत के वंशज वहाँ राज करते हैं, उनको राजा माना जाता है वहाँ।
जी, मैंने उनको सुना, मैंने उनका भाषण सुना। बिल्कुल।
तो ये एक हमारी एक संस्कृति है।
ये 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 एक और रास्ता भी है कि हम अयोध्या से देखिए थाईलैंड से जुड़े हैं, हमारे रिश्ते जुड़े हैं, हमारे पारिवारिक रिश्ते जुड़े हैं।
थाई, थाईलैंड से जुड़े हैं, हाँ, पारिवारिक रिश्ते हैं।
तो अयोध्या और जो हमारा सनातन धर्म है उसको छोड़ करके ठीक है, हम व्यवसाय कर सकते हैं, लेकिन जो रिश्ते पारिवारिक रूप से जुड़ते हैं वो ज़्यादा मजबूत होते हैं।
भाई देखिए, रानी हो के बारे में बताया जाता है कि वो यहीं से गई।
जी।
अब उस समय तो कोई सं, संचार माध्यम भी नहीं था।
हम्म।
राजा को स्वप्न आया, जुड़े, राजा को स्वप्न आया कि वो जाएगी तो उन्होंने अपनी बेटी को भेज दिया और वहाँ गई, वहाँ जा कर के उसने शादी किया, वहाँ कौन किसको जानता।
लेकिन वो आज तक जुड़े हैं। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो ये एक संस्कृति थी राम राज्य की परिक्रमा, मुझको लगता है उसी क्रम में योगी जी ने ये बात कही होगी।
बिल्कुल। अयोध्या से नेपाल से रिश्ते जुड़ते हैं, चूँकि जानकी माता नेपाल से थी। अयोध्या से थाईलैंड से रिश्ते जुड़ते हैं, चूँकि यहाँ से जा कर के उन्होंने वहाँ अपना साम्राज्य बसाया। तो अयोध्या सांस्कृतिक के साथ साथ जो रिश्तों की धरोहर है दूसरे देशों से जोड़ने का, उसका भी केंद्र है। हालांकि उस पर काम हो रहा है कि अन्य देशों के मंदिर बनाए जाएं, वहाँ रुकने की व्यवस्था की जाए और अयोध्या से उनका जुड़ाव रहे, अयोध्या पर्यटन का केंद्र हब बने, जिससे लोगों का रोज रोजगार के अवसर लोगों को मिल पाए। अयोध्या अब एक विवाद के रूप में नहीं जाना जाएगा भास्कर जी। अयोध्या अब एक राष्ट्रीय संस्कृति जो अनेकता में एकता समेटती है उसके रूप में जाना जाएगा।
रामेन जी, अयोध्या और भगवान राम इसी रूप में जाने जाते हैं।
हम्म।
आप देखिए भगवान राम का चरित्र और उनका पूरा कार्यकाल किन लोगों में बीता, सदैव वे समाज के वंचित लोगों के साथ रहे।
हम्म। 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 बिल्कुल।
अयोध्या वनवास के लिए निकले, पहला परिचय केवट से,
हम्म।
केवट से रिश्ता, आगे बढ़े वनवासियों से रिश्ता, और आगे बढ़े भीलों से रिश्ता, सबरी के जूठे बेर खाए भगवान राम ने।
बिल्कुल। हम्म।
लंका लड़ाई भी करने गए तो वहां राक्षसों से रिश्ता। विभीषण उस समय एक दूसरी संस्कृति का व्यक्ति था, दूसरी संस्कृति का व्यक्ति था, रावण का भाई था, उससे रिश्ता।
हाँ, जो संस्कृति का व्यक्ति था, बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल। हम्म।
लौट के आए तो किसको तरजीह दी? माता सीता को वनवास भेजने की तरजीह किसको दी?
दो
एक धोबी को, सबसे समाज के पिछड़े वर्ग को। तो ये आप समझिए रामराज है क्या? ये समाजवाद तो ढकोसला है। रामराज असली समाजवाद है, समाज के हर व्यक्ति तक पहुंचने का समाजवाद है। बड़े छोटे, ऊंची जातियों, नीची जातियों, मध्यम जातियों के बीच कैसा व्यवहार हो, उनको कैसा सम्मान दिया जाए, इसका यही यही राम राज्य, यही परिकल्पना है आज
यही रामराज्य, यही रामराज्य है।
हम्म, हम्म।
की तारीख में। अब अयोध्या का जो विकास है, अयोध्या की जो लड़ाइयाँ हैं, अयोध्या को बनाने में इसमें कोई दो राय नहीं है, महंत दिग्विजयनाथ का, महंत अवैद्यनाथ का और परमहंस रामचंद्र दास का, इन तीन लोगों का आजाद भारत में सबसे बड़ा योगदान है।
हम्म। हम्म। स्वयं, बिल्कुल। योगदान है जी।
इन लोगों ने और, और देखिए, इस सब के बावजूद भी न गोरक्ष पीठ है न्यास में और न दिगंबर अखाड़ा है न्यास में।
हम्म। अखाड़ा न्यास, बिल्कुल।
दूसरी उस समय दूसरी लाइन की लीडर, लीडरशिप कर रहे महंत गोपाल दास उसके अध्यक्ष हैं ट्रस्ट के।
अध्यक्ष हो गए।
तो इन सब चीज़ एक देख के बहुत ही कायदे से अच्छे इसमें ट्रस्ट में आपने उस वर्ग को भी लिया जिसको भगवान राम सबसे अधिक प्यार करते थे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। दलित वर्ग से भी लिए पिछड़ों से लीजिए।
पिछड़े दलित वर्ग को उसको आपने लिया। भाई सबरी के जूठे बेर तो भगवान के खाने के प्रमाण मिलते हैं तो सबरी के परिवार से ही जो एक सदस्य वो आया।
हम्म।
तो इन सब परिस्थितियों में अब अयोध्या बनेगी, अयोध्या एक मिसाल बनेगी और अयोध्या दुनिया के सामने एक मिसाल के रूप में आने वाले कुछ ही वर्षों में सामने खड़ी होगी।
सामने खड़ी दिखेगी। मंदिर मस्जिद का विवाद जब हल हो गया है तो देश की राजनीति कितना बदलेगी? क्योंकि राजनीति ने अभी तक अयोध्या को बदला है, बहुत सारे दिक्कतें खड़ी रही हैं राजनीति के कारण। जब ये दिक्कतें समाप्त हुई तो राजनीति कितना बदलेगी मनमोहन जी?
देखिए रामेश जी, राजनीति तो मुझे नहीं लगता कि उस तरह से कहीं जाएगी, क्योंकि उन्नीस सौ बानवे में जब 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को अयोध्या में जो विवाद मंदिर कहिए, विवादित ढांचा कहिए, बाबरी मस्जिद कहिए, जो अलग अलग नाम से लोगों ने उसको संबोधित किया, भास्कर जी भी वहाँ रिपोर्टिंग में थे, मैं भी कमोबेश थोड़ा बहुत रिपोर्टिंग में गया वहाँ।
जी। हम्म। हम्म।
तो उस समय भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी, कल्याण सिंह चीफ मिनिस्टर थे, जिनको कि अयोध्या के नायक के रूप में पहचान मिली।
हम्म। हम्म।
उसके बाद देखिए, हाँ, तो उसके बाद आप देखिए ना कि कहाँ भारतीय जनता पार्टी चली गई थी, उसका कोई लाभ, बस एक पब्लिक को ये था कि भाई एक ये विवाद का ये है, गिर गया ढांचा, अब हमारे रामलला विराजमान हो गए हैं।
बहुत साठ में लगे हम। जी। बिल्कुल।
अब आज ये भव्य स्वरूप मिलने जा रहा है, तो राजनीति में अब राजनीति तो खैर इस इशू पर अब दोनों पक्षों की जो भी कर रहे थे बंद हो जाएगी।
चलिए। जी। देखिए, राम और अयोध्या इतना बड़ा सब्जेक्ट है कि शायद तुलसीदास जी के लिए समय कम पड़ गया होगा तो हमारे लिए तो कम ही पड़ जाएगा। दोनों लोग जानकार हैं, अयोध्या को करीब से जाना है, समझा है, देखा है, इतिहास भूगोल समझते हैं। आप दोनों लोगों ने जो हमारे चैनल के माध्यम से लोगों को जानकारी दी उसके लिए बहुत बहुत आभार। अयोध्या अच्छी बने, सुंदर बने, राम की संस्कृति में हम लोग पले बढ़े, आगे बढ़े। राम आग, राम का जो पूरा चरित्र है वो भारत में स्वीकार किया जाए, झगड़ों से ऊपर उठ के देश की राजनीति हो, देश के लिए काम करें। इसी के साथ इस कार्यक्रम को विराम देते हैं। नमस्कार।